रन बने पेट भर के, रिकॉर्ड्स बने किताब भर के और मजा आया जी भर के। जी हाँ, आज का match Sri Lanka versus South Africa World Cup का शायद सबसे शानदार मैच रहा, क्योंकि रिकॉर्ड्स मैं आपको बताने वाला हूं, तो बस एक कॉपी किताब लेके बैठ जाइए, क्योंकि आ, मैं भी इतने रन तो रिकॉर्ड्स तो याद नहीं रख सकता था, तो इसलिए लिखने पड़ गए हैं। आप भी एक शुरू कर जाइए। तो सबसे पहले तो सात सौ चौवन रन, सात सौ चौवन रन एक मैच में बने, जिसके दोनों टीमों ने पूरे पूरे पचास ओवर नहीं खेले, चौरानवे ओवर खेले गए हैं, लगा चौरानवे दशमलव कुछ ओवर खेले गए और इतने में सात सौ चौवन बने हैं। आज तक वर्ल्ड कप पे इतने रन नहीं बने, तो भैया नहीं बने थे इतने रन। तो पहला तो रिकॉर्ड यही हो गया कि आज तक इतने वर्ल्ड कप के इतिहास में सबसे ज्यादा रन वाला ही ओडीआई रहा। उसके बाद दूसरा रिकॉर्ड लिखिए आप, चार सौ अट्ठाईस रन किसी वर्ल्ड कप मैच में एक टीम ने नहीं बनाए थे, बना दिए साउथ अफ्रीका ने। एक और रिकॉर्ड लिखिए आप, तीन तीन शतक एक इनिंग में वर्ल्ड कप में नहीं लगे थे, लगा दिए किसने? आ, साउथ अफ्रीका ने। वर्ल्ड कप में चार सौ का टोटल किसने लगाया सबसे ज्यादा बार? साउथ अफ्रीका ने तीन बार। लिख लीजिए आप, क्योंकि बाकी दोनों इंडिया भी है, उसमें एक ही बार है, तो आप लिखते चले जाइएगा। एक इनिंग में बाउंड्रीज कितनी लगी होंगी आप पहले कमेंट में लिखते चलिए, मुझे बताओ, गैस कर लो एक मैच में कितनी बाउंड्रीज लग सकती हैं, मतलब कर लो गैस, कर लिया गैस, क्या सोचा, पचास, साठ, सत्तर, अस्सी, नब्बे या सौ? नहीं, इस मैच में एक सौ पांच बाउंड्रीज लगी, चौके छक्के मिला के एक सौ पांच बाउंड्रीज, क्योंकि श्रीलंका भले से कहते हैं ना कि साउथ अफ्रीका ने पहले धुआं फाड़ दिया, छप्पर गाड़ दिया, श्रीलंका कोई हथियार रख के नहीं आई थी, सारे लेके आई थी, पट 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 चलाने शुरू करे ना तो कोई नहीं रुका था। कुशल मेंडिस तो भैया एक और बता देता हूं, चलो रिकॉर्ड, कुशल मेंडिस ने आठ छक्के लगाए श्रीलंका की तरफ से, एक ओडीआई इनिंग में इतने छक्के किसी ने नहीं मारे। सात पे सनत जयसूर्या हुआ करते थे, आठ पे कुशल मेंडिस हो गए हैं। तो आप मतलब गिनते चलिए यार, फिर चरित असलंका आ जाते हैं, फिर दर्शन शनु का जो आउट ऑफ फॉर्म चल रहे थे वो आ जाते हैं। इतने रन बने ना इसमें, इतने रिकॉर्ड्स बने कि भैया कहानियां कहानियां लिखी जाएंगी ऑन पेपर। शायद वर्ल्ड कप में ये ऐसा मैच खेला गया है जो सदियों तक याद किया जाएगा, जिसके आगे इतिहास लिखा जाएगा। एक इनिंग में जब शुरू होती है तो दस ओवर में कितने रन बनते हैं? श्रीलंका ने चौरानवे रन मारे थे, इतने रन नहीं बनते। तीसरा हाईएस्ट है ये ओडीआई के अंदर, और सबसे हाईएस्ट एक सौ उन्नीस है कनाडा के खिलाफ वेस्ट इंडीज ने मारा था। आप सोचिए जब बड़ी टीमों की बारी आती है, श्रीलंका ने साउथ अफ्रीका को इतना बुरा कूटा है, चौरानवे रन उन्होंने पेल दिया था दस ओवर में, साढ़े नौ की इकोनॉमी से। कहाँ खेल रहे थे आप, कह रहे थे श्रीलंका आउट ऑफ फॉर्म। आप जब देखेंगे ना इसको, अगर इस मैच को दस दस ओवर में बांट दिया जाए तो श्रीलंका हर एक बार साउथ अफ्रीका से आगे थी। हालांकि उसके साथ कहते हैं ना, South Africa के पास एक के बाद एक पावर हिटर थे, श्रीलंका वहां थोड़ा सा लैक कर गई, कोई स्टेबिलिटी नहीं आई थी। 428 बनाए तो पांच विकेट थे, इनके विकेट लगातार गिरते चले गए। साउथ अफ्रीका के खिलाफ जो अगेंस्ट रहा वो चीज़ ये रही श्रीलंका के साथ कि भैया हम विकेट नहीं संभाल पाए, नहीं तो साउथ अफ्रीका ने जिस तरह से शुरू किया था लगभग उसी तरह का शुरू किया था। कुशल मेंडिस जब आए थे तो इस वर्ल्ड कप की सबसे फास्टेस्ट फिफ्टी वो लगा के चले गए। और जब बात करेंगे हम श्रीलंका की तो उन्होंने तीसरी सबसे तेज फिफ्टी लगाई है। पहले किसके नाम थी? दिनेश चंडीमल इसमें इनके ऊपर आ जाते हैं। 20 गेंदों में एंजेलो मैथ्यूज थे, दिनेश चंडीमल 22 गेंदों में, और अब आ गए कुशल मेंडिस 25 गेंदों में ये अर्धशतक उन्होंने जड़ा है। अब आप सोचिए जब इस तरह के रिकॉर्ड्स बनते हैं ना तो मतलब कहानी फिनिश हो जाती है यार। आप किसको देखेंगे, आप किसको बोलेंगे कि आ, वर्ल्ड कप का एक ऐसा मैच हुआ था, क्योंकि जिन्होंने देखा उन्होंने विटनेस किया, बस वही बता सकते हैं। और साउथ अफ्रीका इतने बड़े मार्जिन से ये मैच जीती है कि जब बात होगी ना तो इतिहास में लिखा जाएगा। 102 रन से साउथ अफ्रीका ये मैच जीत गई। और कहते हैं ना कि किसी चीज की शुरुआत होती है, शुरुआत ये कि चोकर्स का टैग लगा हुआ था। हेनरी क्लासन से पूछा गया कि भैया चोकर्स के टैग के बारे में आप क्या कहेंगे, तो उन्होंने कहा इसको हटाने का एक सिंपल सा तरीका है, वर्ल्ड कप जीतिए। तो शुरुआत तो इतनी धमाकेदार हुई है कि बाकी सारी टीमें सोच रही होंगी, खासकर इंग्लैंड, भैया ऐसा भी होता है क्या, इतने रन, वो भी दोनों तरफ से। पहले साउथ अफ्रीका ने बनाए तो बाद में श्रीलंका भी, ऑल गन्स ब्लेजिंग वाली कहावत चलती है अंग्रेजी की कि भैया सारी बंदूकें लेके आए और सीधा गोले दागने शुरू कर दिए। श्रीलंका ने शुरुआत की कुशल मेंडिस के साथ और कहते हैं ना कि बड़ी शानदार शुरुआत रही। श्रीलंका भले से मैच हार गए लेकिन उसके जहन में एक चीज आ गई है कि टक्कर तो किसी से भी ली जा सकती है। अगर सोचिए यही स्कोर अगर थोड़ा सा कम होता, तीन सौ साढ़े तीन सौ का मार्जिन होता, तो मैच में कहां जाके फंस सकता था कोई नहीं कह सकता था। इसीलिए कहानी की दिलचस्प शुरुआत होती है और इसका तो जैसा शुरुआत हुई थी वैसे अंत हुआ। एक इनिंग में तीन तीन शतक भी लगे। बाद में श्रीलंका में भले से शतक नहीं आया लेकिन जो पारी आई वो इतनी खतरनाक थी कि आ, वर्ल्ड कप का ये सबसे खतरनाक मैच कहा जाए तो गलत नहीं होगा। जिन्होंने देखा वो इसे याद रखेंगे, जिन्होंने नहीं देखा वो पछतावा रखेंगे। आपको इनमें से मतलब श्रीलंका की पारी कहेंगे या फिर आप पारी कहेंगे क्विंटन डी कॉक की, आप पारी कहेंगे आरवीडी की, rassievanderdussen की, या फिर आप पारी कहेंगे aiden markram, डेविड मिलर का वो फिनिशिंग टच, मैक्रो का वो फिनिशिंग टच, उसके बाद कुशल मेंडिस, चरित असलंका, दर्शन शानू का, मतलब किस किस की पारी को आप देखेंगे, आप इनमें से रेट कैसे करेंगे किसकी पारी कितनी हैवी है, किसकी पारी सबसे ऊपर जाएगी? क्योंकि आप तमाम तरह की पारी देखेंगे, आप कह देंगे aidenmarkram ने वर्ल्ड कप का सबसे फास्टेस्ट शतक लगा दिया है, केविन ओब्रायन का रिकॉर्ड तोड़ा। नंबर दो पर केविन ओब्रायन आए जिन्होंने 50 गेंदों में शतक लगा लगाया था, 2011 का वो वर्ल्ड कप था। फिर ग्लेन मैक्सवेल आ जाते हैं नंबर तीन पर और aidenmarkram उनचास गेंदों के साथ सबसे ऊपर पहुंच जाते हैं। तो इस तरह से जब आप फेहरिस्त देखेंगे ना इस वर्ल्ड कप में के इस मैच की, तो आप कहेंगे ये भैया रिकॉर्ड तोड़ मैच था, रिकॉर्ड तोड़ मैच जिसमें इतिहास लिखे गए, जिसमें किताबें भर दी गई रिकॉर्ड्स की।
आपको इस मैच में सबसे शानदार, सबसे खतरनाक और सबसे सेंसिबल पारी किसकी लगी मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और जाते जाते चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।